पलामुजिले के तरहस्य स्थित परसावा में गांधी युवा क्रिकेट क्लब के द्वारा आयोजित टूर्नामेंट का फाइनल मैच खेला गया फाइनल मुकाबला परसावा और गुरहा के बीच हुआ मैच में बतोर मुक्यतिती के रूप में फांकी के विधायक प्रत्यासी सहर राजद के प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर अरून प्रसाद यादो मौजूद रहे टॉस जितकर पहले बल्ले बाजी करते हुए गुरहा ने 114 रन का लक्ष दिया पिछा करते हुए और सामा की टीम दो विकेट से मैच पर जीत हासिल विजेता टीम को राजद नेता अरून प्रसाद यादो ने ट्रॉप्टी और 41 रुपे नगट देकर जहां पूस्कृत किया वहीँ पुप विजेता टीम को मुखिया पती गूल खान ने ट्रौकी दी पुप विजेता टीम को भी 41 रुपे नगर देकर प्रूस्कृत किया गया मौके पर राज़द नेता डौक्टर अरून पर साध्यादव ने किलाडियों और आयोचक कमीटी के प्रती आभार प्रगट करते हुए कहा कि हाल के दिनों में जिस तरीके से पांकी पुरे राज जिस्तर पर बदनाम हुई है वहीं दो पक्च के लोगों के बीच रोमांचक मुकाबला और भायचारगी के साथ मैच समाज को सुखद संदेश देता है और इस भायचारगी को और सोहार्द के माहल को बनाय रखना ही पुरे पांकी विधान सभा के चनता की चबाब देही है कि एक यह संयोग मात्र है कि कुछ दिन पहले दो मजभों के बीच में पांकी में पुर्भा के पुर्ण घटना घटा और आज संयोग देखिए कि उसी पांकी विधान सभा में दो समुझाओं के बीच में सांतिपुर्ण मैच खिलाया गया और काफी संयम और अनुसासन के साथ ये खेल को देखा गया और दोनों समुझाओं के लोग आज यहां पर इकठा वे और बहुत अच्छे तरीके से खेल कम मजा लिए आनंद लिए और सांतिपुर्ण तरीके से अपने अपने घर की और प्रस्तान कर रहे हैं तो समाज को इस खेल की भावना से ये संदेश जाता है कि अगर जिस तरह आयुजन करता ने दो मजबों के बीच में सांतिपुर्ण तरीके से खेल को सफल तरीके से निकाल दिया उसी तरह अगर छेत्रे का नित्रित तो करता अगर चाहे उसकी मानसिक इस्तिती अच्छी हो नियत अच्छी हो तो कभी भी अपने चेत्र में भाईचरा ख्राब नहीं होगा कभी कोई दंगा नहीं होगा